इसके बाद हम देखते हैं फिनोलों की अम्लता का कारण। फिनोलों की अम्लता का कारण हम इसमें उदाहरण इसके पहले देख चुके हैं। फिनोलों की अम्लता जब ये सोडियम, पोटेशियम या एल्यूमिनियम धातुओं के साथ क्रिया करते हैं या फिर जब फिनॉल की सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ अभिक्रियाएं होती हैं, जिससे हमें इसकी अम्लीय प्रकृति का पता चलता है। यहाँ पर हम देखें कि जो फिनॉल की संरचना होती है उसमें जो ऑक्सीजन परमाणु होता है वो एक ऐसे कार्बन से जुड़ा होता है जो कि sp2 संकरित अवस्था में होता है। और हम जानते हैं कि जो sp2 संकरित कार्बन होते हैं उनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी अधिक होती है, इसलिए वो जो ऑक्सीजन पर उपस्थित इलेक्ट्रॉन जोड़े हैं उन्हें अपनी ओर रिंग की तरफ आकर्षित कर लेता है, जिससे यहाँ पर जो ऑक्सीजन है उस पर धनावेश हो जाता है और धनावेश आ जाने की वजह से अब ऑक्सीजन हाइड्रोजन के बीच जो आबंध जोड़ा होता है वह ऑक्सीजन की तरफ खिंच जाता है। इस तरह से हम देखें कि ऑक्सीजन हाइड्रोजन के बीच जो आबंध है उसकी ध्रुवता में वृद्धि हो जाती है और ध्रुवता में वृद्धि हो जाने की वजह से यहाँ पर से हाइड्रोजन का प्रोटॉन के रूप में निष्कासन सरल हो जाता है। और इस तरह से हम देखें कि फिनॉल अल्कोहलों की तुलना में ज़्यादा अम्लीय प्रकृति प्रदर्शित करते हैं। इसी तरह से हम देखें कि जो फिनॉल है वह अल्कोहल तथा जल दोनों की तुलना में ही अधिक अम्लीय प्रकृति के होते हैं। और इसका उदाहरण हम जब इसके फिनॉलों की सोडियम हाइड्रोक्साइड की क्रिया के द्वारा भी देख चुके हैं। जब फिनॉल की सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ क्रिया होती है तो यह सोडियम फिनॉक्साइड यानी कि लवण बनाते हैं और साथ ही साथ जल भी बनाते हैं। यहाँ पर हम देखें कि जो फिनोलों की अधिक अम्लता के पीछे कारण है वह इसके पीछे हम दो कारण देख सकते हैं। पहला तो ये कि यहाँ पर फिनोलों का आयनन, यदि हम अल्कोहल और फिनोलों के आयनन की तुलना करें तो यहाँ पर अल्कोहल का जब आयनन होता है तो यहाँ पर आर ओ माइनस यहाँ पर एल्कोक्साइड आयन बनते हैं तथा प्रोटॉन H plus ion बनते हैं। दूसरी ओर जब फिनॉल का आयनन होता है तो यहाँ पर फिनॉक्साइड आयन बनते हैं, साथ ही साथ यहाँ पर H plus ion बनते हैं। अब यहाँ पर हम देख चुके हैं कि जो फिनॉल में OH समूह जो है वह sp2 hybrid carbon से जुड़ा हुआ है, जिससे जो ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉन जोड़ा है वह रिंग की तरफ खिंच जाता है, जिससे ऑक्सीजन और हाइड्रोजन के आबंध की ध्रुवता में वृद्धि हो जाती है और इसीलिए ये आसानी से प्रोटॉन त्याग सकते हैं और इसीलिए ये अल्कोहल की तुलना में अधिक अम्लीय होते हैं। दूसरी जो इसका ज़्यादा अम्लीय होने के पीछे कारण है वह है इनके आयनन के फलस्वरूप बनने वाले फिनॉक्साइड आयनों की स्थायित्व। यहाँ पर हम देखें कि जो एल्कोक्साइड आयन बनते हैं तो उस समय ऑक्सीजन पर ऋण आवेश आ जाता है, लेकिन जब फिनॉक्साइड आयन बनते हैं तो यहाँ पर जो ऑक्सीजन पर ऋण आवेश होता है वह वहाँ से दूर हटकर रिंग की तरफ खींच जाता है, यानी कि जो इलेक्ट्रॉन जोड़ा है वह डीलोकलाइज्ड हो जाता है और डीलोकलाइज्ड हो जाने की वजह से ये जो फिनॉक्साइड आयन होते हैं वह इन अनुनादी संरचनाओं के द्वारा ज़्यादा स्थायित्व प्राप्त कर लेते हैं। और यही कारण है कि जो फिनॉक्साइड आयन होते हैं वह फिनॉलों की तुलना में भी अधिक स्थायी होते हैं और इसी तरह के वजह से क्योंकि फिनॉक्साइड आयनों का स्थायित्व ज़्यादा होता है और इसीलिए जो फिनॉल है आसानी से प्रोटॉन त्याग कर फिनॉक्साइड आयन जो कि अधिक स्थायी अवस्था है उसमें रहना चाहता है और इसलिए इस वजह से भी फिनॉलों की अम्लीयता बढ़ जाती है। किसी भी अम्ल की अम्लता हम यहाँ पर उनके एसिड डिसोसिएशन कांस्टेंट के ए के वैल्यू के द्वारा पता कर सकते हैं, क्योंकि जो के ए की वैल्यू जितनी अधिक होती है कि उस स्पीसीज या यौगिक की अम्लता उतनी अधिक होती है, यानी कि जो एसिड डिसोसिएशन कांस्टेंट के ए है वह अम्लता के समानुपाती होता है। लेकिन जब हम पी के ए की बात करते हैं तो यहाँ पर हम देखें कि जो पी के ए है ये बराबर होता है माइनस लॉग के ए के बराबर होता है, यानी कि यहाँ पर जो के ए है वह अम्लता के तो समानुपाती होता है, लेकिन यहाँ पर जो पी के ए जो वैल्यू है उसके व्युत्क्रमानुपाती होता है। तो इस तरह से जब हम किसी यौगिक के पी के ए की वैल्यू की गणना करते हैं तो पी के ए वैल्यू की जो पी के ए की जो वैल्यू जितनी ज़्यादा अधिक होती है उस यौगिक की अम्लता उतनी ज़्यादा कम होती जाती है। तो इस आधार पर किसी भी यौगिक के हम पी के ए वैल्यू के आधार पर हम इनकी अम्लता की तुलना कर सकते हैं।
इसके बाद हम देखते हैं प्रतिस्थापी फिनोलों की अम्लता। हमने पहले ही कहा किसी भी अम्ल की अम्लता इस बात पर निर्भर करती है कि वह कितनी आसानी से हाइड्रोजन प्रोटॉन के रूप में त्याग सकता है। और हम जानते हैं कि फिनॉल तब हाइड्रोजन को ये प्रोटॉन के रूप में त्याग सकते हैं जब इसमें इनकी ध्रुवता में ऑक्सीजन हाइड्रोजन के बंध की ध्रुवता में वृद्धि हो जाती है, यानी कि ऑक्सीजन पर इलेक्ट्रॉन घनत्व कम होता है। अब हम देखें कि यदि फिनोलों में ऐसे स्पीसीज या अणु उपस्थित होते हैं या ऐसे प्रतिस्थापी उपस्थित होते हैं जो कि ऑक्सीजन की इलेक्ट्रॉन घनत्व को कम करते हैं, तो निश्चित रूप से ऐसे प्रतिस्थापी फिनॉल की अम्लता को बढ़ाएंगे। लेकिन यदि इनमें ऐसे प्रतिस्थापी उपस्थित हैं जो कि ऑक्सीजन पर इलेक्ट्रॉन घनत्व को बढ़ाते हैं, तो ऐसे प्रतिस्थापी फिनोलों की अम्लता को कम कर देंगे। उदाहरण के लिए हम यहाँ पर लेते हैं नाइट्रो समूह। हम जानते हैं कि जो नाइट्रो समूह होते हैं वो अच्छे इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप होते हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींचने वाले समूह होते हैं। और इसलिए जब ये रिंग में उपस्थित होते हैं, फिनोलों के साथ प्रतिस्थापी के रूप में उपस्थित होते हैं, तो ये इलेक्ट्रॉन घनत्व को अपनी ओर रिंग की तरफ खींच लेते हैं और इसकी वजह से जो ऑक्सीजन हाइड्रोजन बंध की ध्रुवता में वृद्धि हो जाती है और इस वजह से प्रोटॉन का निष्कासन अधिक हो जाता है। उदाहरण के लिए यदि हम लेते हैं आर्थोनाइट्रोफिनॉल, जिसमें कि फिनॉल में आर्थो पोजीशन पर एक नाइट्रो समूह जुड़ा हुआ होता है। दूसरी ओर यहाँ पर हम उदाहरण ले रहे हैं एक फिनॉल की। फिर तीसरी ओर यदि हम यहाँ पर उदाहरण लेते हैं ऑर्थोक्रिसोल की। हम जानते हैं ऑर्थोक्रिसोल में जो फिनॉल में आर, जब आर्थो पोजीशन पर एक मिथाइल समूह उपस्थित होता है तो इसे हम आर्थोक्रिसोल कहते हैं। या फिर हम सिंपल एक उदाहरण ले लेते हैं एथेनॉल की। जब हम इन सभी भिन्न-भिन्न यौगिकों के अम्लता की तुलना करते हैं तो हम देखते हैं कि जो आर्थोनाइट्रोफिनॉल है इनके पी के ए वैल्यू जो होती है वह सेवन पॉइंट टू होती है। दूसरी ओर जो फिनॉल है जिसमें कोई भी प्रतिस्थापी उपस्थित नहीं है, इसके पी के ए वैल्यू होती है टेन पॉइंट जीरो। दूसरी ओर यदि यहाँ पर हम आर्थोक्रिसोल को लें जिसमें कि फिनॉल में एक मिथाइल समूह प्रतिस्थापी के रूप में उपस्थित होता है, तो इसके पी के ए जो की वैल्यू हो जाती है टेन पॉइंट टू, जो कि अधिक होती है।
तो यदि हम इन तीनों की तुलना करें तो हम देखते हैं कि आर्थोनाइट्रोफिनॉल जिसके पीकेए की वैल्यू सबसे कम है, इसकी अम्लीयता सबसे ज़्यादा होगी। यहाँ पर हम एक और जो यौगिक लेते हैं एथेनॉल। तो एथेनॉल के जो पीकेए की जो वैल्यू होती है वो काफ़ी ज़्यादा होती है, ये 15.9 होती है, जो कि ये दर्शाती है कि यह फिनोलो तथा आर्थोनाइट्रोफिनॉल की तुलना में बहुत ही कम अम्लीय होते हैं। तो इस तरह से स्पष्ट है कि फिनॉल जो है एथेनॉल की तुलना में प्रबल अम्लीय होते हैं। इसके बाद हम देखें कि कुछ एग्जाम्पल हम लेते हैं और इन्हें हम अम्लीयता के, बढ़ती हुई अम्लीयता के क्रम में व्यवस्थित करते हैं। यहाँ पर हमने लिया है जैसे propane one ol, two four six trinitrophenol, इसमें नाइट्रोफिनॉल, यहाँ पर थ्री फाइव डाईनाइट्रोफिनॉल, इसके अलावा हमने सिंपल जो है फिनॉल ले सकते हैं। इसके बाद हम ले रहे हैं फोर मेथाइल फिनॉल। और इन सब के यदि हम बढ़ते हुई अम्लता के क्रम में अरेंज करें तो हम जानते हैं कि सबसे जो कम अम्लीय होगा वह होगा प्रोपेन वन ऑल। इसके बाद हम देखें कि जो फोर मेथिल फिनॉल, इसकी अम्लता ज़्यादा होगी क्योंकि यहाँ पर फिनॉल में एक मेथाइल समूह उपस्थित है जो कि फिनॉल की अम्लता को कम कर देगा। और इसके बाद इससे अधिक अम्लता फिनॉल की होगी क्योंकि इसमें कोई भी प्रतिस्थापी उपस्थित नहीं है। इसके बाद हम देखें कि जो बाकी के जो यौगिक हैं वो नाइट्रोफिनॉल है, यानी कि नाइट्रो समूह है जो कि अम्लता में वृद्धि करता है। तो थ्री नाइट्रोफिनॉल, इसकी अम्लता फिनॉल की तुलना में अधिक होगी तो यह उसके आगे आ जाएगा। और उसके बाद आएगा उससे भी अधिक अम्लीय हो जाएगा थ्री फाइव डाई नाइट्रोफिनॉल क्योंकि इसमें दो नाइट्रो समूह उपस्थित हैं। और इन सब में सबसे ज़्यादा अम्लीय प्रकृति होगी टू फोर सिक्स ट्राई नाइट्रोफिनॉल की, क्योंकि इसमें तीन नाइट्रो समूह उपस्थित है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग समूह उपस्थित हैं, जो कि रिंग में जो ऑक्सीजन के उपस्थित इलेक्ट्रॉन है उसको रिंग की तरफ खींच लेंगे, जिससे ऑक्सीजन पर धनावेश हो जाएगा और ऑक्सीजन हाइड्रोजन के बीच जो आबंध है उसकी ध्रुवता में वृद्धि हो जाएगी, जिससे कि हाइड्रोजन का निष्कासन सरल हो जाएगा और इस तरह से इसकी फिनॉल की अम्लता में वृद्धि हो जाएगी। इसके बाद हम अल्कोहल तथा फिनोलों की एक और महत्वपूर्ण अभिक्रिया को जानते हैं, जिसमें कि ऑक्सीजन हाइड्रोजन आबंध का विदलन होता है। ये महत्वपूर्ण अभिक्रिया है एस्टरीकरण अभिक्रिया। हम जानते हैं एस्टर, एस्टर जिनका सामान्य सूत्र होता है आर सी ओ ओ आर। यहाँ पर हम देखें कि जब अल्कोहल एवं फिनॉल इनकी क्रिया हम कार्बोक्सिलिक अम्लों से कराते हैं या फिर अम्ल क्लोराइडों से कराते हैं या फिर अम्ल एनहाइड्राइडों से कराते हैं, तो ये इनके साथ अभिक्रिया करके एस्टर बनाते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर उदाहरण दे सकते हैं। यहाँ पर आर ओ एच जो कि अल्कोहल है, जब इसकी क्रिया हम कार्बोक्सिलिक अम्ल से कराते हैं, आर सी ओ ओ एच के साथ कराते हैं, तो यहाँ पर जो अल्कोहल का है उसमें के ऑक्सीजन और हाइड्रोजन आबंध का विदलन होता है और इस अल्कोहल का एक हाइड्रोजन एटम कार्बोक्सिलिक समूह के ओ एच समूह के साथ जुड़कर यहाँ पर जल बना लेता है तथा बाकी की स्पीसीज यानी कि आर ओ तथा जो कार्बोक्सिलिक समूह है उसमें सी ओ आर डैश समूह यहाँ पर मिलकर एस्टर का निर्माण करते हैं। यहाँ पर हम देखें कि ये जो एस्टरीकरण की अभिक्रिया है वह सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल की उपस्थिति में कराई जाती है और साथ ही साथ यहाँ पर ये जो अभिक्रिया होती है एस्टरीकरण की अभिक्रिया, वह उत्क्रमणीय अभिक्रिया होती है और उत्क्रमणीय अभिक्रिया होने की वजह से यहाँ पर जब एस्टर के साथ जो जल बनता है उसके जल को तुरंत यहाँ से निष्कासित करना, हटाना आवश्यक हो जाता है, क्योंकि यदि जल को तुरंत हटाया नहीं जाता तो वह पुनः एस्टर के साथ क्रिया कर लेता है, एस्टर का जल अपघटन होता है और पुनः अल्कोहल तथा कार्बोक्सिलिक अम्ल में यह परिवर्तित हो जाता है। इसी तरह से जो एनहाइड्राइडों की क्रिया होती है तो यहाँ पर भी देखें कि जो जब अम्ल या अल्कोहल की क्रिया अम्ल एनहाइड्राइडों से होती है, अब एम अम्ल एनहाइड्राइड किस प्रकार बनते हैं, जब दो कार्बोक्सिलिक अम्ल के अणु के मध्य से एक जल का अणु बाहर निकल जाता है तो जो स्पीसीज बनती है उसे हम अम्ल एनहाइड्राइड कहते हैं। तो यहाँ पर जब आर ओ एच यहाँ पर अल्कोहल है, जब इसकी क्रिया हम अम्ल एनहाइड्राइड यानी कि R C O whole twice O, जिसे हम अम्ल, अम्ल अम्ल एनहाइड्राइड को इस प्रकार से प्रदर्शित करते हैं। जब इनकी क्रिया अम्ल की उपस्थिति में कराई जाती है तो यहाँ पर भी एस्टर प्राप्त होते हैं और साथ ही साथ यहाँ पर जो अम्ल एनहाइड्राइड के एक आर सी ओ समूह का अल्कोहल के साथ ये जुड़कर एस्टर बनाते हैं, जबकि दूसरा जो आर सी ओ ओ समूह होता है वह हाइड्रोजन को लेकर यह एसिटिक एसिड में परिवर्तित हो जाता है। तो इस तरह से यहाँ पर एस्टर तथा कार्बोक्सिलिक अम्ल ये प्राप्त होते हैं। इसी तरह जब हम अल्कोहलों की क्रिया एसिटिल क्लोराइड से कराते हैं एसिटिल क्लोराइड जिसे हम सामान्य सूत्र आर सी ओ सी एल के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। जब इनकी क्रिया एसिटिल क्लोराइड से कराते हैं तो यह यहाँ पर भी हमें एस्टर प्राप्त होते हैं और साथ ही साथ यहाँ पर एच सी एल बनता है। अल्कोहल के जो हाइड्रोजन एटम है तथा जो अम्ल क्लोराइड है उनके सी एल मिलकर यहाँ पर एच सी एल का निर्माण करते हैं। और इसलिए ये जो अभिक्रिया होती है वह क्षारक यानी कि पिरिडीन की उपस्थिति में कराई जाती है, जो कि यहाँ पर उत्पाद के रूप में बनने वाले एच सी एल का उदासीनीकरण कर देती है। तो इस तरह से यहाँ पर हम भिन्न भिन्न विधियों के द्वारा अल्कोहल की क्रिया कार्बोक्सिलिक अम्लों से, अम्ल क्लोराइडों से या फिर अम्ल एनहाइड्राइडों से कराकर एस्टर प्राप्त करते हैं और यह जो अभिक्रिया होती है वह एस्टरीकरण की अभिक्रिया कहलाती है। ठीक इसी की तरह एक और महत्वपूर्ण अभिक्रिया है जिसे हम एसिटिलीकरण कहते हैं। अल्कोहल तथा फिनॉल में एसिटल समूह C H three C O समूह को, को ऐड कराना या का योग कराना यह कहलाता है एसिटिलीकरण। इसे हम सैलिसिलिक अम्ल के उदाहरण के द्वारा समझ सकते हैं। सैलिसिलिक अम्ल जिसमें हम देख रहे हैं कि बेंजीन रिंग में एक कार्बोक्सिलिक समूह तथा एक हाइड्रोक्सिल समूह दोनों आर्थो पोजीशन पर उपस्थित होते हैं। जब इनकी क्रिया हम एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ कराते हैं तो यहाँ पर जो फिनोलिक समूह OH समूह है यहाँ पर, तो हाइड्रोक्सिल समूह के ऑक्सीजन और हाइड्रोजन बंध का विदलन होता है तथा यह हाइड्रोजन यहाँ पर से निष्कासित हो जाता है तथा इसका स्थान एक एसिटल समूह सी ओ सी एच थ्री ले लेता है। तो इस तरह से यहाँ पर हमें एसिटिल सैलिसिलिक अम्ल प्राप्त होता है और जिसे हम एसिटिल सैलिसिलिक अम्ल को इसे सामान्य नाम एस्पिरिन के नाम से भी जानते हैं और यह टेबलेट के रूप में भी बाजार में उपलब्ध होती है, जो कि पीड़ाहारी या ज्वरनाशी के तौर पर उपयोग में लाई जाती है। साथ ही साथ जो एनहाइड्राइड का जो बचा हुआ C H three C O O समूह होता है वह निष्कासित हुए प्रोटॉन को ग्रहण करके यह एसिटिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस तरह से हम देखें कि सैलिसिलिक अम्ल के एसिटिलीकरण के द्वारा हम एक महत्वपूर्ण उत्पाद एसिटिल सैलिसिलिक अम्ल प्राप्त करते हैं और जो कि एक एस्पिरिन के नाम से जानी जाती है।
ये थी वो सभी अभिक्रियाएं जिसमें कि अल्कोहल तथा फिनॉल में उपस्थित OH बंध का विदलन होता है। अब हम उन रासायनिक अभिक्रियाओं को देखते हैं जिनमें कि कार्बन और ऑक्सीजन के बीच उपस्थित बंधों का विदलन होता है। यहाँ पर हम बता दें कि ऐसी अभिक्रियाएं जिसमें कि कार्बन और ऑक्सीजन आबंधों का विदलन होता है, ये अभिक्रियाएं प्रायः अल्कोहल में देखी जाती हैं। फिनॉल इसमें केवल एक ही अभिक्रिया देता है जब इसकी क्रिया हम जिंक डस्ट के साथ कराते हैं। इसके अलावा इसकी इस प्रकार की कोई अभिक्रिया नहीं होती है। लेकिन ALCOHOLS ऐसी बहुत सी अभिक्रियाएं देते हैं जिसमें कि कार्बन और ऑक्सीजन के मध्य उपस्थित बंध का विदलन होता है। तो इसमें से कुछ अभिक्रियाओं को हम देखते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं कि जब अल्कोहल की क्रिया हाइड्रोजन हैलाइडों से कराई जाती है, जब अल्कोहल की क्रिया हम हाइड्रोजन हैलाइडों के साथ कराते हैं तो यहाँ पर जो हाइड्रोजन OH समूह है, पूरा कार्बन से जुड़ा हुआ जो OH समूह है, यह निष्कासित हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर कार्बन और ऑक्सीजन के बंध का जो विदलन हो रहा है, तो यहाँ पर OH समूह निष्कासित हो जाता है और साथ ही साथ यहाँ पर जो यहाँ पर जो हाइड्रोजन हैलाइड होते हैं उसमें से हैलाइड समूह आकर आर यानी कि एल्किल समूह से जुड़ जाता है और इस तरह से हमें एल्किल हैलाइड यौगिक प्राप्त होते हैं। यहाँ पर हम देखें कि इस इस क्रिया के द्वारा हम प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक तीनों प्रकार के अल्कोहलों की पहचान कर लेते हैं। इसके लिए एक विशेष अभिकर्मक उपयोग में लाया जाता है जिसे हम ल्यूकास अभिकर्मक कहते हैं और इस अभिक्रिया को ल्यूकास परीक्षण के नाम से जाना जाता है। ल्यूकास अभिकर्मक होता है जिसमें कि सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल तथा जिंक क्लोराइड का मिश्रण होता है, जिसे हम ल्यूकास अभिकर्मक कहते हैं। यह जो परीक्षण है वह इस सिद्धांत पर आधारित है कि जब अल्कोहलों को भिन्न भिन्न अल्कोहल यानी कि प्राथमिक, द्वितीयक या तृतीयक प्रकार के जो अल्कोहल हैं उनको जब ल्यूकास अभिकर्मक में डाला जाता है तो ये इसमें अविलेय होते हैं और इसमें एक अविलेयता प्रदर्शित करते हैं और इसलिए जो सॉल्यूशन मिक्सचर होता है उसमें ये धुंधलापन उत्पन्न करते हैं। यहाँ पर हम बताएं कि जो एल्को ALCOHOLS हैं वो ल्यूकास अभिकर्मक में आसानी से विलेय हो जाते हैं, लेकिन इनसे जो बनने वाले जो इनके एल्किल हैलाइड होते हैं वो ल्यूकास अभिकर्मक में विलेय नहीं होते, ये अविलेय होते हैं और अविलेय होने की वजह से ये धुंधलापन उत्पन्न करते हैं। तो यहाँ पर तीनों प्रकार के अल्कोहलों की ल्यूकास अभिकर्मक के साथ अभिक्रिया भिन्न भिन्न प्रकार से होती है। जब यहाँ पर तृतीयक अल्कोहल को ल्यूकास अभिकर्मक में डाला जाता है तो यह तुरंत धुंधलापन उत्पन्न करते हैं, काफ़ी तेज़ी से अभिक्रिया होती है और विलयन पूरा धुंधला हो जाता है। जबकि सामान्य ताप पर जो द्वितीयक अल्कोहल हैं वो कुछ समय के पश्चात धुंधलापन उत्पन्न करते हैं, यानी कि यह अभिक्रिया कुछ धीमी गति से होती है। जबकि जो प्राथमिक अल्कोहल होते हैं वो सामान्य ताप पर इसमें धुंधलापन उत्पन्न नहीं करते हैं। तो इस आधार पर हम तीनों प्रकार के अल्कोहलों की ल्यूकास अभिकर्मक से अभिक्रिया के द्वारा भिन्नता कर लेते हैं या उनकी हम पहचान कर पाते हैं। इसके पश्चात दूसरी अभिक्रिया है, वह है फास्फोरस ट्राई हैलाइडों के साथ अभिक्रिया। जब अल्कोहलों की क्रिया फास्फोरस ट्राई हैलाइड के साथ कराई जाती है तो यहाँ पर पुनः एल्किल हैलाइड बनते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम अल्कोहल की क्रिया फास्फोरस ट्राई ब्रोमाइड के साथ कराते हैं तो यहाँ पर हमें एल्किल ब्रोमाइड प्राप्त होता है और साथ ही साथ यहाँ पर फास्फोरस अम्ल बनता है। जैसे यहाँ पर हम उदाहरण ले सकते हैं आर ओ एच, जब इसकी क्रिया हम P B R three phosphorus tribromide के साथ कराते हैं तो यहाँ पर हमें मिलता है आर बी आर, यानी कि एल्किल ब्रोमाइड प्राप्त होता है और साथ ही साथ हमें यहाँ पर एच थ्री पी ओ थ्री यानी कि फास्फोरस अम्ल प्राप्त होता है। तो इस तरह से ये हमें एल्के, जो अल्कोहल होते हैं एल्किल ब्रोमाइड में कन्वर्ट हो जाते हैं। इसके बाद हम देखें अल्कोहलों की एक और सबसे महत्वपूर्ण अभिक्रिया वो होती है डिहाइड्रेशन या निर्जलन। जब अल्कोहल की क्रिया सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल अथवा फास्फोरिक अम्ल एच थ्री पी ओ फोर के साथ कराई जाती है, या फिर यहाँ पर हम निर्जलित जिंक या फिर एल्युमिना जैसे उत्प्रेरकों की उपस्थिति में कराई जाती है, तो अल्कोहलों में से जल का एक अणु निष्कासित हो जाता है और जल के अणु के निष्कासित हो जाने के फलस्वरूप यहाँ पर हमें एथिलीन जो असंतृप्त हाइड्रोकार्बन है, एथीन प्राप्त होती हैं। उदाहरण के लिए इसे हम एथेनॉल के उदाहरण के द्वारा समझ सकते हैं। जब एथेनॉल की क्रिया चार सौ केल्विन टेम्परेचर पर सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल के साथ कराई जाती है तो जो सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल है ये बहुत ही अच्छा निर्जलीकारक होता है। तो यह अल्कोहल में से जल के अणु को निष्कासित कर देता है, जिसके फलस्वरूप हमें ethylene C H two double bond C H two ethylene प्राप्त होती हैं। इसे हम निर्जलीकरण की अभिक्रिया कहते हैं, क्योंकि इसमें जल का एक अणु बाहर निकल जाता है। इसी तरह से प्राथमिक अल्कोहलों के अलावा द्वितीयक तथा तृतीयक अल्कोहल भी अम्ल की उपस्थिति में क्रिया कराने पर निर्जलित होकर असंतृप्त एल्कीन में परिवर्तित हो जाते हैं। जैसे कि जब यहाँ पर द्वितीयक अल्कोहल की क्रिया हम कराते हैं तो यहाँ पर लगभग 85% हमें फास्फोरिक अम्ल की आवश्यकता होती है और यहाँ पर जो तापमान है वह 440 केल्विन का रखा जाता है, जिसके फलस्वरूप ये परिवर असंतृप्त एल्केन में परिवर्तित हो जाते हैं तथा जल का एक अणु निष्कासित हो जाता है। इसी तरह से जब हम तृतीयक अल्कोहल का निर्जलीकरण करते हैं तो हमें और भी मध्यम या कम परिस्थितियों की आवश्यकता होती है। केवल 20% फास्फोरिक अम्ल की क्रिया के द्वारा और साथ ही साथ तापमान भी हमें कम रखने की आवश्यकता होती है और जिसके फलस्वरूप ये एथीन में कन्वर्ट हो जाते हैं तथा इनमें से जल का अणु निष्कासित हो जाता है। तो इस तरह से हम देखें कि प्राथमिक अल्कोहल की तुलना में द्वितीयक और जो तृतीयक अल्कोहल हैं उनका निर्जलीकरण और सरल होता है, क्योंकि तृतीयक जो अल्कोहल होते हैं उनसे बनने वाले जो कार्बोकेटायन बनते हैं वो ज़्यादा स्थायी होते हैं और इसीलिए इनका निर्जलीकरण आसानी से किया जा सकता है। यदि हम एथेनॉल के निर्जलीकरण की क्रियाविधि को समझें तो यह अभिक्रिया हमें और अच्छी तरह से समझ में आ जाती है। एथेनॉल का जो निर्जलीकरण की पूरी प्रक्रिया होगी उसे हम तीन पदों में बांट सकते हैं। सबसे पहले है यहाँ पर अल्कोहल को प्रोटोनेटेड करना या प्रोटोनित अल्कोहल प्राप्त करना। तो इसके लिए हम अल्कोहल की जब अम्ल के साथ क्रिया कराते हैं तो यहाँ पर जो अल्कोहल का ऑक्सीजन होता है उस पर ऋण आवेश होता है, जिससे कि जो अम्ल से प्राप्त प्रोटॉन है वह इससे आकर जुड़ जाता है और जिसकी वजह से जो अल्कोहल जो स्पीसीज हमें प्राप्त हो रही है वह यहाँ पर अभी जो है वह प्रोटोनेटेड अल्कोहल कहलाती है। अब यहाँ पर जो स्पीसीज प्राप्त हो रही है उसमें ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। ये जो अभिक्रिया होती है यह उत्क्रमणीय प्रकृति की होती है और यह काफ़ी तीव्र गति से होती है। दूसरे पद में अब हम लेंगे कि जो कार्बोकेटायन का बनना।
यहाँ पर हम देखें जो प्रोटोनेटेड अल्कोहल प्राप्त हुआ है जिसमें कि ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज है। तो जैसे कि मैंने पहले भी बताया कि जो ऑक्सीजन पर पॉजिटिव चार्ज जब होता है तो यह काफ़ी अस्थायी अवस्था होती है। तो इस स्थिति में जो ऑक्सीजन है वो कार्बन ऑक्सीजन के मध्य उपस्थित इलेक्ट्रॉन जोड़ों को अपनी ओर खींच लेता है और उन जोड़ों के साथ यह जल के रूप में निष्कासित हो जाता है। जबकि जो चूंकि यहाँ पर ऑक्सीजन जो इलेक्ट्रॉन जोड़ा है वो ऑक्सीजन की तरफ चला गया है, इसलिए अब जो कार्बन है, बचा हुआ कार्बन है, उस पर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है और इस तरह से हमें एक कार्बोकेटायन प्राप्त होता है। तीसरे स्टेप में अब इस प्रकार जो कार्बोकेटायन प्राप्त हुआ है उसमें से एक प्रोटॉन का निष्कासन होता है और इसके लिए चूंकि यहाँ पर कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज है और इसलिए यहाँ पर जो दूसरे कार्बन से जुड़ा हुआ हाइड्रोजन होता है वो हाइड्रोजन और कार्बन के बीच उपस्थित इलेक्ट्रॉन जोड़ा है वह कार्बन और कार्बन के मध्य यहाँ पर आ जाता है, जिससे और जो हाइड्रोजन है वो प्रोटॉन के रूप में निष्कासित हो जाता है और तथा कार्बन और कार्बन के मध्य एक द्विबंध का निर्माण हो जाता है। तो इस तरह से जहाँ पर जो एथेनॉल है वह एथीन में परिवर्तित हो जाता है और साथ ही साथ जो एक प्रोटॉन है वो H plus ion के रूप में बाहर निकल जाता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जो प्रथम चरण में प्रोटॉन H plus ion जो उपयोग हुआ था वह तृतीय चरण में पुनः निष्कासित हो जाता है। तो इस तरह से यहाँ पर हम देखते हैं कि इन तीन पदों में के आधार पर यहाँ पर निर्जलीकरण की अभिक्रिया पूर्ण होती है। इसके बाद हम देखते हैं एक और जो महत्वपूर्ण अभिक्रिया है वह है अल्कोहलों का ऑक्सीकरण। या हम चूँकि जब अल्कोहलों का ऑक्सीकरण होता है तो यहाँ पर OH बंध तथा CH बंध दो बंधों का एक साथ विदलन होता है और यहाँ पर दो हाइड्रोजन यहाँ से निकलकर निष्कासित होते हैं और इस तरह से क्योंकि हम जानते हैं ऑक्सीजन का जुड़ना भी ऑक्सीकरण होता है या फिर स्पीसीज में से हाइड्रोजन का निकलना भी ऑक्सीकरण कहलाता है। तो यहाँ पर हम देखें OH तथा CH दो बंधों का विदलन होता है जिसके फलस्वरूप दो जो हाइड्रोजन होते हैं वह यहाँ से निष्कासित होते हैं। इसीलिए इस अभिक्रिया को विहाइड्रोजनीकरण की अभिक्रिया भी कहते हैं। दो हाइड्रोजन के निष्कासन के पश्चात यहाँ पर कार्बोनिल यौगिकों का निर्माण होता है। चूँकि यहाँ पर विशेष प्रकार के ऑक्सीकारक अभिकर्मकों का उपयोग यदि हम करते हैं तो यहाँ पर जो प्राथमिक अल्कोहल हैं वो ऑक्सीकृत होकर एल्डिहाइड में परिवर्तित हो जाते हैं और उसके पश्चात एल्डिहाइड अंत में जाकर कार्बोक्सिलिक अम्लों में परिवर्तित हो जाते हैं। तो इस तरह से जो ऑक्सीकरण की क्रिया है वह दो हाइड्रोजनों के निष्कासन के द्वारा पूरी होती है और इसीलिए इस क्रिया को हम विहाइड्रोजनीकरण भी कहते हैं। इसे हम एक उदाहरण के द्वारा भी समझ सकते हैं। यहाँ पर हमारे पास उदाहरण है अल्कोहल का, प्राथमिक alcohol R C H two O H. जब हम इसका ऑक्सीकरण करते हैं तो हमें आर सी एच ओ यानी कि एक एल्डिहाइड प्राप्त होता है, जो कि आगे और ज़्यादा ऑक्सीकृत होकर अंत में आर सी ओ ओ एच यानी कि कार्बोक्सिलिक अम्लों में परिवर्तित हो जाते हैं। यदि हमें इन अल्कोहलों को सीधे ही कार्बोक्सिलिक अम्लों में परिवर्तित करना होता है तो इसके लिए हमें उच्च ऑक्सीकारकों की आवश्यकता पड़ती है। प्रायः इसके लिए अम्लीकृत पोटेशियम परमैंगनेट का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा एल्डिहाइडों को प्राप्त करने के लिए निर्जलीय माध्यम में क्रोमियम ऑक्साइड या क्रोमियम एनहाइड्राइड CrO3 का उपयोग भी किया जाता है, जिसमें कि प्राथमिक अल्कोहल R C H two O H यह CrO3 की उपस्थिति में एल्डिहाइड में ऑक्सीकृत हो जाते हैं। प्राथमिक अल्कोहल के ऑक्सीकरण से यदि हमें अधिक मात्रा में या ज़्यादा मात्रा में यदि हमें एल्डिहाइड की आवश्यकता होती है, प्राप्त करनी होती है, तो इसके लिए एक विशेष प्रकार के श्रेष्ठ ऑक्सीकारक का उपयोग किया जाता है जिसे PCC कहते हैं, जिसका जो फुल फॉर्म होता है वह है पिरिडीनियम क्लोरोक्रोमेट, जो कि क्रोमियम ऑक्साइड का पिरिडीन तथा HCl के साथ बना हुआ एक संकुल यौगिक होता है। जब इसी तरह से जब द्वितीयक अल्कोहल की क्रिया हम PCC के द्वारा कराते हैं तो चूँकि ये बहुत ही अच्छा ऑक्सीकारक है और इसलिए यहाँ पर हमें द्वितीयक अल्कोहलों से क्रिया कराने पर हमें कीटोन उत्प्रेरक के तौर पर प्राप्त होते हैं। जैसे यहाँ पर हम देख लें R C H O H R dash is equal to C R O three, इस, इससे जो बनेगा वो हमें मिलेगा R C O R dash. तो इस तरह से हमें जो द्वितीयक अल्कोहल है उससे कीटोन प्राप्त हो जाते हैं। इसके अलावा हम देखें जो तृतीयक अल्कोहल होते हैं वो ऑक्सीकरण की क्रिया नहीं देते हैं। इसके अलावा हम देखें कि कुछ जो प्रबल ऑक्सीकारक हैं, जैसे कि मैंने बताया पोटेशियम परमैंगनेट जो होते हैं वो कई बार जो अल्कोहलों से क्रिया कराने पर ये कार्बन कार्बन के बीच आबंध का भी विदलन कर देते हैं और इस वजह से जो हमें कई कार्बोक्सिलिक अम्ल प्राप्त होते हैं और जो कार्बोक्सिलिक अम्ल प्राप्त होंगे क्योंकि इसमें कार्बन कार्बन बंध का विदलन हो जाता है, इसलिए इस प्रकार से प्राप्त होने वाले जो कार्बोक्सिलिक अम्ल होते हैं उनमें कार्बन की संख्या कम पाई जाती है। अल्कोहलों को ऑक्सीकृत करने की एक और भी विधि है। जब हम प्राथमिक अल्कोहल को इसमें प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक अल्कोहल तीनों का यहाँ पर हम ऑक्सीकरण करते हैं। जब हम प्राथमिक अल्कोहल का पाँच सौ तिहत्तर केल्विन तापमान पर जब इसे हम कॉपर के ऊपर से प्रवाहित करते हैं तो यह जो प्राथमिक अल्कोहल है वह एल्डिहाइड में परिवर्तित हो जाते हैं। दूसरी ओर जो द्वितीयक अल्कोहल होते हैं, जब उन्हें हम गर्म कॉपर यानी कि पाँच सौ तिहत्तर केल्विन पर जब कॉपर के ऊपर से प्रवाहित करते हैं तो हमें ये केटोन प्राप्त होते हैं। जबकि यदि हम तृतीयक अल्कोहलों की क्रिया कराते हैं यानी कि इसे पाँच सौ तिहत्तर केल्विन पर कॉपर के ऊपर प्रवाहित करते हैं तो इनका ऑक्सीकरण नहीं होता है बल्कि इनका निर्जलीकरण हो जाता है और इस तरह से निर्जलीकरण के फलस्वरूप हमें एथीन प्राप्त होती हैं। तो इस तरह से हम देखें कि अल्कोहलों के भिन्न भिन्न ऑक्सीकारकों के द्वारा ऑक्सीकरण करके हम विभिन्न प्रकार के एल्डिहाइड, कीटोन तथा एथिन्स प्राप्त कर सकते हैं। यहाँ पर हमने देखा कि जब मेथेनॉल या एथेनॉल का ऑक्सीकरण होता है तो एल्डिहाइड तथा अम्ल बनते हैं। इसी तरह से हमारे शरीर में भी जब मेथेनॉल और एथेनॉल उपस्थित हो जाते हैं तो उनका जैविक ऑक्सीकरण होता है और जिसके फलस्वरूप यहाँ पर अम्ल उत्पन्न होते हैं। प्रायः ये देखा गया है कि अल्कोहल का सेवन करने वाले व्यक्ति कभी-कभी जब गलती से मेथेनॉल का सेवन कर लेते हैं या जिसे हम विकृतीकृत अल्कोहल कहते हैं, जिसमें एथेनॉल के साथ-साथ मेथेनॉल भी उपस्थित होता है, जब इस प्रकार के अल्कोहल का सेवन कर लेते हैं तो मेथेनॉल के ऑक्सीकरण से उनके शरीर में मेथेनल यानी कि मेथेन एल्डिहाइड या जिसे हम कहते हैं फॉर्मेल्डिहाइड का फॉर्मेशन होता है और जो कि आगे चलकर फॉर्मिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, जो कि हमारे शरीर के लिए काफ़ी घातक होता है, जिससे कि अंधापन उत्पन्न हो सकता है या फिर व्यक्ति की मृत्यु भी हो जाती है।
तो यही वजह है कि यहाँ पर जो एथेनॉल में विकृतीकृत कर देने के फलस्वरूप जो मेथेनॉल उपस्थित होता है वह काफ़ी विषाक्त होता है। जैसे कि कई बार हम पेपर में, न्यूज़पेपर में पढ़ते हैं कि जहरीली शराब पीने की वजह से लोगों की मृत्यु हो गई, तो इसका वज-, इसकी वजह यही होती है क्योंकि एथेनॉल में मेथेनॉल मिला होता है और मेथेनॉल जब ऑक्सीकृत होता है, जैविक रूप से ऑक्सीकृत होता है शरीर के अंदर, तो उसमें फॉर्मेल्डिहाइड बनता है और जो अंत में जाकर फॉर्मिक एसिड में कन्वर्ट हो जाता है, जो कि हमारे शरीर के लिए काफ़ी घातक होता है। इस मेथेनॉल या फॉर्मेल्डिहाइड की जो अम्लता है या विषाक्तता है, इसको कम करने के लिए उस विषाक्त व्यक्ति के शरीर में तनु एथेनॉल को अंतःशिरा के द्वारा चढ़ाया जाता है, जिससे एथेनॉल एल्डिहाइड को या जो फॉर्मेल्डिहाइड को फॉर्मिक एसिड में परिवर्तित करने वाले, परिवर्तित करने के लिए जो एंजाइम जिम्मेदार होता है वह अधिक मात्रा में जल को ग्रहण कर लेता है और इस समय जल, चूंकि यह जल को ग्रहण कर लेता है, अतः जो वृक्क होता है उसे फॉर्मिक एसिड को शरीर से बाहर करने का समय मिल जाता है और इस तरह से धीरे-धीरे शरीर की जो विषाक्तता है वह कम हो जाती है।